एक्सक्यूज मी सर, क्या आप प्लीज मुझे हॉस्पिटल ले जा सकते हैं? लगता है मैं बच्चे को भी जन्म देने वाली हूँ।
100 रुपए लूंगा।
मेरे पास अभी पैसे नहीं है, प्लीज।
तो फिर गुड बाय।
मैं अभी लेबर में हूँ, प्लीज।
मैडम ये एक टैक्सी है, अगर आपके देश में टैक्सी ड्राइवर नहीं है तो मैं समझता हूँ इसके पैसे लगते हैं। अगर आपके पास पैसे नहीं तो फिर एम्बुलेंस बुला लो।
एम्बुलेंस के लिए वक्त नहीं है, मुझे अभी ले चलो प्लीज।
अपने देश से भागने के लिए पैसे हैं, लेकिन टैक्सी के लिए तुम लोगों के पास कभी पैसे नहीं होते। फ्रॉड कहीं की। गाड़ी से दूर हटाओ।
आप ठीक तो हैं?
नहीं, मैं लेबर में हूँ।
इन्हें जल्दी से क्लिनिक पहुंचा दो।
मैं बाहर वालों के लिए चैरिटी का काम नहीं करता।
लेकिन इनका बच्चा होने वाला है।
मैं पैसों के बगैर कहीं नहीं जाता।
मजाक कर रहे हो क्या? तुम्हारे सामने एक प्रग्नेंट औरत है। अरे नहीं, ठीक है, पैसे मैं देता हूँ। ओके, घबराओ नहीं, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। क्लिनिक तक कितने होंगे?
पूरे 100 रुपए।
क्या कितने? मजाक कर रहे हो क्या? इतने पैसों में तो किसी दूसरे शहर के हॉस्पिटल जा सकता हूँ।
अगर ये तेरे को महंगा लग रहा है तो इसे गाड़ी से उतार दे।
बाहर में जाओ, ये लो और चलो।
वाह, ये हुई ना बात। चिंता मत कीजिए मैडम, अभी पहुंचाता हूँ।
अरे भाई थोड़ा जल्दी चल सकते हैं
तुम बिल्कुल फिक्र मत करो, हम लोग वक्त पे पहुंच जाएंगे। मैं अस्पताल जाने के लिए एक शॉर्टकट जानता हूँ। ये आराम से अस्पताल पहुंचकर बच्चे को जन्म देगी। ओह बढ़िया।
क्या? क्या हुआ?
सॉरी, लेकिन अब हम लोग कहीं नहीं जा सकते।
क्या? क्यों?
मुझे अभी अभी 500 रुपए का भाड़ा मिला है और मैं उसे छोड़ नहीं सकता, इसलिए तुम दोनों अभी उतर जाओ।
मजाक कर रहे हो क्या? पागल हो?
क्यों, ऐसा क्या हुआ?
तुमने हॉस्पिटल ले जाने के पैसे लिए, इन्हें मदद चाहिए। और ये भाड़ा लगता है कि इसके इतने पैसे क्यों हैं? ये फर्जी लगता है।
<laughs> ये फर्जी नहीं, असली है, असली।
तो फिर अपना फोन दिखाओ।
नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं दिखाने वाला। मैंने कहा ना, मुझे भाड़ा मिला है तो मिला है। तुम्हारे लिए बस ये जानना काफी है, और ये भाड़ा मैं लेने वाला हूँ। लेकिन अगर आप चाहें तो मुझे इससे ज्यादा दे दो।
क्या
आप मुझे 500 रुपए दे दीजिए और मैं आपको क्लिनिक पहुंचा देता हूँ।
500 रुपए? इतने तो मेरे पास हैं भी नहीं।
तो आप क्या करेंगे? इसे बाहर ले जाओ और घास पे जन्म देने दो। ये जहां से आई है पक्का वहां ऐसे ही होता होगा।
रुको, ये रहा तुम्हारा भाड़ा।
ये क्या है, एक चमकीली घड़ी?
ये सिर्फ एक घड़ी नहीं है, ये मेरी पुश्तैनी विरासत है। ये मुझे मेरे पिता ने दी थी। वो इसे स्विट्जरलैंड से लाए थे। बहुत महंगी है, तुम्हारे भाड़े से डबल कीमत है। तो प्लीज हमें ले चलो।
ओके, रख लेता हूं। क्या आप दरवाजा बंद करेंगे? Thank you. तो देवी और सज्जनों, हम पहुंच गए हैं। मेरी टैक्सी में सवारी करने के लिए शुक्रिया एंड बाय बाय।
लेकिन ये तो डेंटल क्लिनिक है, ये गलत जगह है।
ओ सच में? दांत तेरी की, मुझे लगा इसके लिए कोई भी डॉक्टर चलेगा। तुमने साफ साफ नहीं बताया ना।
कोई भी डॉक्टर से क्या मतलब है? तुम जानते हो इनकी क्या जरूरत है।
लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता। Get out,
पर इनकी मदद के लिए यहां कोई नहीं है, हमें कहीं और जाना पड़ेगा।
get out. मुझे परवाह नहीं, बाहर निकलो। ये क्या कर रहे हो तुम?
तुम्हारी हिम्मत कैसे?
प्लीज इसे मारना मत।
अब मेरी बात सुनो, इन्हें मदद की जरूरत है और सिर्फ तुम ही हो जो इस वक्त इनकी मदद कर सकते हो। इनका धर्म, रंग रूप, इनकी आस्था इस वक्त कुछ मायने नहीं रखता। जैसा करोगे वैसा भरोगे। मदद मांगने वाले को कभी खाली हाथ लौटाने की गलती मत करना। अगर तुम इनकी जगह होते तो कैसा लगता तुम्हें? बताओ कैसा लगता तुम्हें?
हाँ बिल्कुल बुरा लगता। तुमने सही बात कही, मैं तुमसे माफी मांगता हूँ। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। चलो हम लोग इसे आगे वाली सीट पर बिठा देते हैं, वहां इसे ज्यादा आराम मिलेगा। हाँ?
हाँ,
ठीक है।
बस थोड़ी देर और हम पहुंच जाएंगे।
<laughs> तुम दोनों बेवकूफ हो।
ये क्या बकवास है?
Good luck.
No no please मुझे छोड़कर मत जाओ, प्लीज मुझे छोड़कर मत जाओ।
देखो, तुम इन्हें इस हाल में नहीं छोड़ सकते।
मुझे लगता है ये शुरू हो गया।
मुझे इन बाहर वालों की हालत से क्या लेना देना।
हे भगवान, बहुत दर्द हो रहा है, मैं खड़ी नहीं रह सकती।
ये इनके और बच्चे के लिए खतरनाक हो सकता है।
मुझे हॉस्पिटल कुछ भी करके जाना होगा।
आप देख सकते हैं ये दर्द में है, इनका अस्पताल जाना जरूरी है।
कोई मेरी मदद करो।
अगर ये अपने सड़े हुए मुल्क में रहती ना तो ये सब बिल्कुल नहीं होता। अब पड़े रहने दो इसे यहीं पे। यही इसकी सही जगह है। क्या बच्चे ने जन्म ले लिया?
ये क्या ड्रामा हो रहा है? मजाक हो रहा है यहाँ पे?
तुम तो अभी मुसीबत में हो my dear, नहीं समझे? ये मेरी बड़ी बहन अमिता है। इसने भी तुम्हारी मदद मांगी थी जब वो प्रग्नेंट थी, पर तुमने उसकी भी मदद नहीं की थी क्योंकि उसके पास पैसे नहीं थे। मगर thank God कि वो और उसका बच्चा दोनों सही सलामत हैं। लेकिन मैं उस बेरहम को देखना चाहती थी जिसने उसकी मदद नहीं की, इसीलिए मैंने ये सब किया। मैं एक जर्नलिस्ट हूँ और क्लार्क मेरा पार्टनर है। हम दोनों ने मिलकर तुम्हारे इस टैक्सी बिजनेस पर रिपोर्ट तैयार की है और अब हमें सबूत भी मिल चुके हैं जिससे तुम फेमस हो जाओगे मेरे दोस्त।
नहीं, प्लीज नहीं, मुझे माफ कर दीजिए।
ओह, आराम से। ये लाइव ब्रॉडकास्ट हो रहा है। तुम इस समय इंटरनेट पर हो और तुम्हारी पहले वाली लाइफ 5 मिनट पहले खत्म हो गई।
गलती हो गई ना, माफ कर दो मुझे।
तुम्हें धुतकारा जाएगा। लोग हर जगह तुम्हारा पीछा करेंगे। तुम्हारे सारे दोस्त तुमसे मुंह फेर लेंगे और तुम्हारी फैमिली भी। तुम्हें अब कोई भी काम नहीं मिलेगा।
देखिए, मुझे प्रायश्चित करने का एक मौका तो दे दीजिए, प्लीज प्लीज।
तुम मौके की चिंता मत करो, जैसा करोगे वैसा भरोगे। अगर अच्छा करोगे तो मौका खुद तुम्हें ढूंढ लेगा। तो तुम एक अच्छे आदमी हो ना?